हिमाचल प्रदेश सरकार लगातार जनता के ऊपर महँगाई का चाबुक चलाकर जनता द्वारा जनता के लिए चुनी गई सरकार की अवधारणा को तार तार करने में लगी है। बस किराए में 25 प्रतिशत वृद्धि के फैसले पर प्रतिक्रिया व्यक्त करते हुए प्रदेश कांग्रेस प्रवक्ता प्रेम कौशल ने कहा कि सरकार लगातार महँगाई का चाबुक चलाकर जनता के प्रति क्रूरता का परिचय देते हुए एक प्राइवेट लिमिटेड कंपनी की तरह निर्णय ले रही है, जिसका मकसद मात्र जनता की जेब काटना है। प्रेम कौशल ने कहा कि जनता और कांग्रेस पार्टी सरकार से ये जानना चाहते हैं कि यदि लॉकडाउन के चलते सरकार की अर्थव्यवस्था को नुकसान हुआ है तो जनता की इस दौरान कौन सी लॉटरी निकली है, जिसके चलते उसके ऊपर भारी भरकम महँगाई का बोझ डाला जा रहा है।
प्रदेश सरकार लगातार जनता के ऊपर महँगाई का चाबुक चलाकर जनता के द्वारा जनता के लिए चुनी गई सरकार की जो अवधारणा है, उसको तार तार करने में लगी है। बस किराए में हाल ही में 25 प्रतिशत की वृद्धि कर सरकार ने ये साबित कर दिया कि सरकार का जनता की तकलीफ़ों से, कोरोना महामारी के चलते प्रदेश की जनता की जो स्थिति है, उसके प्रति सरकार का कोई सरोकार नहीं। और प्रदेश सरकार एक के बाद एक ऐसे फैसले ले रही है जिनसे ऐसा प्रतीत होता है कि प्रदेश में एक सरकार की बजाय कोई प्राइवेट लिमिटेड कंपनी जो है वो काम कर रही है, जिसका मकसद मात्र जनता की जेब से पैसा निकालना है। प्रदेश की जनता और कांग्रेस पार्टी सरकार से ये जानना चाहती है कि लॉकडाउन की वजह से क्या मात्र सरकार ही घाटे में गई, प्रदेश की जनता, देश की जनता जिसका रोजगार चला गया, नौकरियाँ चली गई, कमाई के तमाम साधन बंद हो गए, उस जनता की ऐसी कौन सी लॉटरी निकली जिसकी वजह से सरकार जो है वो लगातार टैक्स के ऊपर टैक्स, टैक्स के ऊपर टैक्स, महँगाई के ऊपर महँगाई के तोहफे जो है वो प्रदेश की जनता को देती जा रही है। मुख्यमंत्री जी, आपने एक टिप्पणी की है कांग्रेस प्रति, कांग्रेस पार्टी के प्रति कि कांग्रेस पार्टी को कोरोना महामारी से निपटने का पीढ़ियों का अनुभव है। कांग्रेस पार्टी को इस बात का गर्व है कि देश की आज़ादी के बाद कांग्रेस पार्टी की सरकारों ने इस देश के अंदर अशिक्षा, कई तरह की रूढ़ियाँ, कई तरह की महामारियाँ, अकाल, भुखमरी, गुर्बत और कई तरह की विषमताओं का मुकाबला करते हुए समाज कल्याण को प्राथमिकता देते हुए मानवता का भी विकास किया और अपनी योजनाओं और कार्यक्रमों के वजह से भारतवर्ष को पूरी दुनिया में एक उभरती हुई महाशक्ति के तौर पर स्थापित किया। और कांग्रेस पार्टी और कांग्रेस पार्टी के नेताओं को इस बात का भी गर्व है कि हमारे पास पीढ़ी दर पीढ़ी सरकार को चलाने का, शासन प्रशासन को चलाने का अनुभव है। आपकी सरकार के फैसले आपकी अनुभवहीनता को स्पष्टतः परिलक्षित करते हैं और आपके जनविरोधी फैसलों के खिलाफ कांग्रेस पार्टी जनता के साथ खड़ी है और जनता की आवाज़ बुलंद करने के लिए आंदोलन का रास्ता अख्तियार करेगी। जब तक हिमाचल प्रदेश की सरकार महंगाई पे अंकुश नहीं लगाती, बढ़ी हुई जो दरें हैं बस किराए की, उनको वापस नहीं लेती, कांग्रेस पार्टी सड़कों के ऊपर आंदोलन का रास्ता अख्तियार करेगी।